Hi friends, welcome to PD Classes, this is Manoj Sharma, आज मैं आपके लिए बहुत इंट्रेस्टिंग जॉब लेकर रहा हैं दोस्तों और वो जॉब है Airport Job, दोस्तों Ground Staff की जॉब है और उससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि Recently मैंने Airport Authority of India में Supervisor की Post दी थी आपको उपने नई चैनल पर Hardly two days पहले कि आपने वो वीडियो देखी है, अगर नहीं देखी है तो वो जॉब आप अवेल कर सकते हैं क्योंकि वहाँ पर graduates के लिए भी जॉब है, supervisor के लिए और lauder के लिए भी जॉब है 8th pass बच्चे के लिए यानि कि जो 8th pass candidate है वो भी airport पे job कर सकता है और जो graduate है वो भी job कर सकता है तो ये तो हुई वो बात जो वीडियो में आपको already अपने नई चैनल पर दे चुका हूँ तो please आप मेरे नई चैनल पर जरूर जाएए, वहाँ पर मैं नई नई वीडियो जादा डालता हूँ इसकी jobs निकाली थी, अगर आपने उसके लिए सर्च अप किया तो well and good है, अगर बहुत से बच्चे ऐसा होते है कि उनके पर experience नहीं होता तो वो avail नहीं कर सकते हैं उन jobs के लिए पर मैंने जो आपको नई चैनल पर job दिये वो आप avail कर सकते हैं अब बात करते हैं कि आज मैं आपके लिए क्या लेकर आया हूँ तो आज भी मैं आपके लिए बहुत interesting ची लेकर आया हूँ दोस्तों और वो जो चीज है, वो है executive reservation यह जो post है दोस्तों, इसका नाम है executive reservation यह job निकली है star air पर, अब यह star air जो airlines है इन्होंने यह job निकाली है और हम ले चलते हैं थोड़ा सा यह जानने के लिए कि यह जो job है, इसमें आपका जो work profile है, वो क्या है salary package का है, तो salary negotiable है दोस्तों यहाँ पर और जो age criteria है, वो 18 से 27 years के candidates आज वाली job को apply कर सकते हैं, no doubt आपका जो place of working रहेगा, वो बैंगलोर रहेगा, और यहाँ पर जो बाते इन्होंने कई है, वो मैं आपको बता देता हूँ means job involves what, तो job में जो जो बाते आपको करनी है, या यह कहतो profile है, वो मैं आपको हिंदी में सारा समझा देता हूँ, ताकि आपको benefit मिले, आप यहाँ पर यह बोल रहे है job involves handling, inbound and outbound calls, आप देखो inbound और outbound का मतलब हो गया, कि आपको calls करनी भी है और calls receive भी करनी है, आपने मेरे call center वाले वीडियोस देखे होंगे, call center दो तरह की होते है, inbound, outbound और mix भी होते है, of star external, internal customers pertaining to booking, अब देखिए किसी को booking करवानी तो obvious है, वो आपको call करेंगे, पूछेंगे आप से, residual, queries, complaint handling and facilitations over the call, तो यह सब facilities आपको देनी है, यानि कि आपको overall customers से आपको बात करना, अगर आप एक extrovert personality तो यह job आपको suit करेगी, इसके profile के बारे मैं और आपको बता देता हूँ, यह है, adherence to departmental productivity standard, obvious वही, अगर आप किसी organization में job कर रहे है, you are responsible for its productivity, development, growth, आगे हम चलते हैं, additionally, reservation executive could be involved in offering selling competitive prices and packages, means आपको competitions में भी उतरने के प्यादत होनी चाहिए, तो obvious है, वह आपसे कुछ questions put up करेंगे, पर वो questions मैं आपको बताऊं, जो आपको interview में देने होंगे, उससे पहले बता देता हूं यहाँ पर, कि इन्होंने आपसे तीन languages की command मांगी है, that is Hindi, English and Kannad, देखे दोस्तों, उस area में अगर job है, तो obvious है, अब कुछ बच्चे निराश हो गए होंगे, क्योंकि कुछ बच्चों को कंणड नहीं आती है, agree करते हो, पर जो मैंने आपको cargo की job दी अपने नहीं चैनल पे, airport authority of India में वहाँ पर ऐसा कोई foundation नहीं है, कि आपको कंणड आनी चाहिए आप वो job avail कर लो दोस्तों, इवन 8th pass बच्चा भी वो job कर सकता है, चलते हैं, आगे, confidence and ability to handle passengers, बिल्कुल यह confidence आपके अंदर होना चाहिए, the best customer service, बिल्कुल, और इन्होंने आपको बोला है, a candidate should be willing to work in rotational shifts, means आपको एक stereotype life पसंद नहीं होनी चैन operations के लिए आप ready रहेंगे, अब बात करतें दोस्तों, कि जब आप इस तरीके के interview देते हैं, चाहिए मैंने आपको airport authority of India का दिया हो video, या मैंने star air का मैंने आपको जो video दिया है, सब में एक ही बात है कि जब आप interview देंगे, तो पहले आपको अपना resume upload करना होगा, resume आप हमारी channel से देखेंगे और आप YouTube पे लिखना killer resume PD classes आपको विडियो मिल जाएगा, अगर आप cover letter भी साथ में चाते तो आप YouTube पे लिखेंगे cover letter PD classes तो आपको एक video मिल जाएगा, जिसमें अगर आपको resume चाहिए बहुत अच्छा तो आप YouTube पे लिखेंगे killer resume PD classes और आपके सामने विडियो आजाएगा, अब बात करते हैं दोस्तों अगर मैं इसको apply करने यहाँ apply कर रहा हूँ तो मैं देख रहा हूँ यहाँ पर apply apply for executive reservation तो इन्होंने आपसे content information बागिए जिसमें आपको अपने detail बरनी है, email address, phone numbers, country, city, education और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आप से complete college वगरा की degrees, work experience की बात कर रहे हैं कि आपने कब सक कब कोई काम किया हूँ, इस department से related नहीं किया है न दोस्तों तो भी कोई work profile आप ऐसा दिखा स सकते हैं, कोई workshop आप दिखा सकते हैं, कोई भी ऐसा work profile अगर आप ने किये तो, उसके बाद एक resume आपको upload करना है, यहाँ पर choose file करके, तो upload your documents, अगर आपको अपने documents भी यहाँ पर upload के लिए बोल रहे हैं, तो you can upload, तो resume आपने already बना दिया है, यहाँ पर, तो obvious है कि अगर executive reservation, job location आपका Bangalore head office रहेगा दोस्तों, और area of interest जो है, उसके बारे में भी बताये गया है, यहाँ तक कि आपको और भी बहुत सी बाते बताई गई गई है, कि आपको किस तरीके से avail करना है, contact center, और यह है minimum required, अब यह देखिए, यहाँ पर जो education है, उसके लिए बोल रहे हैं, graduation यानि कि अगर आप graduation pursue भी कर रहे हैं, तो भी चल सकता है, freshers apply कर सकते हैं, 18 से 27 आपका age group होना चाहिए, inbound, output calls आपको handle करनी है, customer queries handle करनी है, और department को productivity देनी है, क्या के responsibilities और key responsibilities और qualities आपके अंदर होनी चाहिए, बिलकुल मैं आपके साथ already discuss कर चुका हूँ, कि आप willing होने चाह किसी भी समय पर आप तयार रहे हैं, इसके अलावा यहाँ पर जो job है, इसमें जब आप जाएंगे तो आप और अच्छे से बढ़ सकते हैं, अब मैं ले चलता हूँ आपको कि इसको apply कैसे करना है, तो यह भी important है, हम यह देखेंगे कि इस job के लिए आपको apply कैसे करना है, उ almost सारी चीज़े easy है, बचो बस एक दो चीज़े बीच में आएगी जो आप समय लेना, यह contact as country, सब आप भर देंगे, मैं idea लगाता हूँ, यहाँ पर city वगरा, सब आप भर देंगे, easy है, easy है, यह भी easy है, postal code वगरा, are you looking for new recent graduate level role, तो yes or no, यह भी देख सकते हैं, internship वगरा चाह या फिर जो भी आपने किया हो, तो उसको आप क्लिक experience अगर है, अब यह देखे, यहाँ पर मैं एक बड़ दुबहर लेकर आता हूँ, तो business administration, management से related, अगर आपका work है, या आपने किया है, तो आप बिल्कूल highlight करें, engineering से related, आपकर आपको job चाहिए, obvious है, operations related चाहिए, तो यह स similar resume ही बनाएंगे, YouTube से देखकर, fluent language, पर आपके पास option है, fluent language के लिए, और यहाँ पर आप जिस जिस दर fluent है, पर आप याद रखेगा, दोस्तों, फिर से बोल देता हूँ, इस job के लिए, मैंने आपको already बताया है, कि आपके kernel language पे command होनी चाहिए, इसके बाद में, जब आपना document submit कर देंगे, तो obvious है, आपका जो interview होगा, उसके basis पर यह आपका salary package होगा, तो इन्होंने salary package यहाँ पर नहीं highlight किया, बस आप इस बात का दियान रखेगा, तो salary depend interview देने के नजरिये पे, आपके own, आप your own experience, अब देखिए, यहाँ पर यह बोल भी रहे है, कि have you any experience, experience है, yes or no आप करेंगे, अगर आप yes or no करते हैं, तो बिल्कुल, तो obvious है कि अगर आपको experience है, तो आपके experience के बारे में आपसे जुरूर पूचेंगे, कि आपका किस change का experience है, अब मेरा फर्ज बनता है, अपने students को ये भी तयार करना, कि यदि आप ground staff के लिए जा रहे हैं, cabin crew के लिए जा रहे हैं, किसी भी job के लिए जा रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले आपके पास formal होना चाहिए दोसको, बहुत अच्छे चे मैंने अपने channels पर आपको दे रहे है, body language interview के videos, cabin crew के videos, airport industry के videos, आपको ground staff के videos, उनके थुरू भी आप सीख सकते हैं, पर जो बाते मैं आपको बता रहे हैं, for example, आपके पास एक बहुत अच्छा आपना introduction होना चाहिए, जो आपको हमारे नई channel और PD classes दोनों channels पर मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर सीख सकते हैं, other than that, अगर आप star year के लिए जा रहे हैं, तो obvious है, आपके पास star year के बारे में पता होना चाहिए, आपको star year क्या है, they would ask क्यों कि star year के बारे में कुछ जानते हो क्या, तो obvious है कि आप Google पर जाएंगे, website पर जाके इसके बारे में अच्छे से पता कर सकते हैं, पर जो profile जो मैंने आपको बता है, वो बिल्कुल accurate है, और जो salary package है, वो negotiable है, तो depends on on candidate to candidate, कि आप वहाँ पर कितना negotiate कर लेते हैं, other than that, वो आपसे company के बारे में पूछेंगे, वो आपस learning new culture, meeting new facility, making new friends, इस तरीक है कि आपकी hobbies होनी चाहिए, other than that, आपको एक stereotype life पसंद नहीं होनी चाहिए, आप competitive edge में रहना पसंद करते हैं, आप ए competitive person हो, challenges पसंद करते हो, jovial person हो, सबको खुछ देखना चाहते हो, you don't like anybody to remain sad in your company, other than that, you can say I'm a team spirit person, से सबको साथ में लेकर चलता तो कि you are supposed to deal with customer queries, तो उस समय है, you should have lots of patience, afterwards patience होना चाहिए, बात करने का अंदा, यानि कि soft skills बहुत अच्छी होनी चाहिए, other than that, they expect you that you should have good command on English, obvious है, मैं हमेशा अपने students को बोलता हूँ, English आप हमारी lady teacher से online courses करके कर सकते हैं, online courses हम आपको interview के लिए भी करवाते हैं, other than that, universal interview, एक आपके हर जगे काम आईगी, तो you can avail that book also, तो आपको benefit मिलेगा, और questions के अंदर अगर मैं आपको ले चलूँ, तो आपकी family के बारे में बिलकुल पूछ सकते हैं, आपके पास को experience है, तो उसको detail करके बता पूछ सकते हैं, कि आपने भी तक जो experience गेन किया है, उसके बारे में ह love you lot.